जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? इंपैक्ट एकेडमी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। बच्चों आज के इस लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ेंगे? आज के इस लेक्चर में बच्चों हम लोग पढ़ने वाले हैं गंगा और उसकी सहायक नदियों के बारे में। ठीक है बच्चों, गंगा जैसे आप लोग जानते ही हैं, राइट, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है और एक डायग्राम में बनाऊंगा और उस डायग्राम को ध्यान से समझना है। पहले गंगा के बारे में कुछ एक आपको डिटेल्स बता दूं बच्चों। सबसे पहली बात बच्चों गंगा के बारे में क्या आती है कि यह भारत की यह भारत की सबसे लंबी और सबसे पवित्र नदी है। यह भारत की सबसे लंबी और सबसे पवित्र नदी है, सबसे लंबी और सबसे पवित्र नदी है, राइट बच्चों। कितनी लेंथ है इसकी? तो 2525 किलोमीटर, 2525 किलोमीटर। एक और इंपॉर्टेंट बात बच्चों जो आपको गंगा के बारे में पता होना चाहिए वो ये है बच्चों कि भैया 4 नवंबर 2008 को, कब? 4 नवंबर 2008 को गंगा नदी को, गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी का दर्जा मिला था भाई। गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी का दर्जा मिला। यानी कि क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए कि भैया गंगा नदी मतलब हमारे देश की राष्ट्रीय नदी कौन सी है? गंगा। कब बनी थी? तो बच्चों 4 नवंबर 2008 को ये क्या बनी थी? राष्ट्रीय नदी बनी थी, राइट बच्चों। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज भैया इसका फ्लो एरिया, फ्लो एरिया यानी कि बच्चों किन किन राज्यों में ये नदी बहती है, किन किन राज्यों में ये नदी बहती है? तो बच्चों जवाब क्या होगा जी? उत्तराखंड, राइट। उत्तराखंड के बाद कहां पर? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के बाद बिहार में, बिहार के बाद थोड़ा बहुत झारखंड में, और झारखंड के बाद लास्ट में कहां पर बच्चों? पश्चिम बंगाल में। कहां पर? पश्चिम बंगाल में। तो इन इन राज्यों में ये नदी बहती है बच्चों। नेक्स्ट, ये नदी कहां पर ड्रेन करती है भाई? ड्रेन कहां पर करती है, यानी कि कहां पर गिरती है, कहां पर ड्रेन करती है, कहां पर गिरती है? तो जवाब आएगा बच्चों बंगाल की खाड़ी। बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी कौन से देश में? बांग्लादेश वाले देश में बच्चों, बांग्लादेश में जाकर गिरती है ये बांग्लादेश। अभी मैं आपको मैप में बताऊंगा अभी, ठीक है। बांग्लादेश में जाके ब्रह्मपुत्र से मिलती है, फिर जाके आगे जाके बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है, राइट बच्चों। इतना मुद्दा क्लियर हो गया। नेक्स्ट पॉइंट कहेगा बच्चों, इस नदी का उद्गम स्थल बताइए। उद्गम स्थल यानी कि इस नदी का ओरिजिन कहां से होता है, यानी कि गंगा नदी निकलती कहां से है, गंगा नदी का उद्गम स्थल यानी कि ये जो नदी है ये निकलती कहां से है? तो बच्चों ये नदी निकलती है देवप्रयाग से। कहां से निकलती है बच्चों? गंगा नदी का उद्गम स्थल क्या है बच्चों? देवप्रयाग।
और बच्चों देवप्रयाग को गोमुख भी कहते हैं, देवप्रयाग को गोमुख भी कहते हैं, और दैट इज इन उत्तराखंड। कहां पर पड़ता है? उत्तराखंड में, राइट। तो बेसिक बेसिक पॉइंट क्लियर हो गए। भारत की सबसे लंबी और सबसे पवित्र नदी है भाई, लंबाई कितनी है? 2525 किलोमीटर। 4 नवंबर 2008 को इसे क्या मिला था? राष्ट्रीय नदी का दर्जा मिला था। फ्लो एरिया कौन कौन सा है? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल। कहां पर गिरती है? बंगाल की खाड़ी बांग्लादेश में गिरती है। उद्गम स्थल क्या है बच्चों इसका? तो देवप्रयाग या फिर इसे गोमुख भी कह सकते हैं, और कहां पर है? तो उत्तराखंड में है। ठीक है बच्चों, समझ में आ गई। अब बच्चों हम बनाएंगे इसके अंदर एक डायग्राम, पूरे गंगा नदी का डायग्राम है। डायग्राम को ध्यान से समझना, डायग्राम क्लियर हो गया तो भैया सारी चीज क्लियर हो जाएगी। ठीक है बच्चों, चलिए सबसे पहली बात बच्चों, सबसे पहली बात, यहां पर एक जगह है बच्चों, यहां पर एक ग्लेशियर है, इसका नाम है बच्चों सतोपंथ ग्लेशियर। क्या नाम है? सतोपंथ ग्लेशियर। कहां पर पड़ता है? उत्तराखंड में पड़ता है। बच्चों इस सतोपंथ ग्लेशियर से एक नदी निकलती है भाई, और इस नदी का नाम है बच्चों विष्णु गंगा। क्या नाम है? विष्णु गंगा। ठीक है, सतोपंथ ग्लेशियर, यहां से एक नदी निकली, नदी का नाम क्या है? विष्णु गंगा। अब बच्चों विष्णु गंगा, उसके बाद एक और नदी है बच्चों जो इधर उत्तराखंड से ही आ रही है, उत्तराखंड से आ रही है, और इस नदी का नाम है बच्चों धौली गंगा। इस नदी का नाम क्या है बोले तो धौली गंगा, राइट। धौली गंगा और विष्णु प्रयाग ये दोनों एक जगह मिलती हैं बच्चों, और जहां पर ये मिलती है ना, ये जो जगह है इसको बोलते हैं बच्चों प्रयाग। और ये कौन सा प्रयाग है? ये है बच्चों विष्णु प्रयाग। इस जगह का नाम क्या है? विष्णु प्रयाग। ध्यान रखिएगा, जहां कहीं भी दो नदियां मिलती हैं, जहां कहीं भी दो नदियां मिलती हैं उस जगह को हम क्या बोलते हैं? प्रयाग। तो भैया क्वेश्चन पूछे विष्णु गंगा और धौली गंगा कहां पर निकलती हैं, तो विष्णु प्रयाग में जो है मिलती हैं ये। ठीक है, अच्छा तो पहले हम यही लिख लेते हैं। सबसे पहला एक एक करके सारे पॉइंट लिखते चलेंगे, एक एक करके, ठीक है ना। और डायग्राम आपको साथ साथ बनाते रहना, क्योंकि ये स्क्रीन पर फिट नहीं होगा डायग्राम, इसको हमें आगे और लेके जाना पड़ेगा डायग्राम, तो ध्यान रखना इस बात का, ठीक है बच्चों। तो सबसे पहली बात क्या है बच्चों कि भैया सतोपंथ ग्लेशियर उत्तराखंड से विष्णु गंगा निकलती है, पहला पॉइंट क्या है? सतोपंथ ग्लेशियर, सतोपंथ ग्लेशियर उत्तराखंड से विष्णु गंगा निकलती है, विष्णु गंगा निकलती है, राइट। उसके बाद दूसरा पॉइंट पॉइंट क्या था? उत्तराखंड से धौली गंगा आती है, राइट। उत्तराखंड से धौली गंगा निकलती है, धौली गंगा निकलती है। उसके बाद मैंने आपको क्या बताया कि भैया विष्णु गंगा और धौली गंगा कहां पर मिलती हैं? विष्णु प्रयाग में। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों कि भैया विष्णु गंगा और धौली गंगा, विष्णु गंगा और धौली गंगा विष्णु प्रयाग में मिलती हैं। कहां पर मिलती हैं? विष्णु प्रयाग में मिलती हैं। ठीक है, ये प्रयाग ध्यान रखिएगा बच्चों, अभी आगे और भी प्रयाग आएंगे, ठीक है ना बच्चों। अच्छा, विष्णु प्रयाग से बच्चों आगे एक नदी निकलती है जिसका नाम है बच्चों अलकनंदा। यहां से एक नदी निकली और इस नदी का नाम क्या है बच्चों? इस नदी का नाम है अलकनंदा। क्या नाम है? अलकनंदा। तो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कि भैया विष्णु प्रयाग से अलकनंदा नदी निकलती है। विष्णु प्रयाग से अलकनंदा नदी निकलती है, अलकनंदा नदी निकलती है। राइट बच्चों, क्लियर हो गया ये फंडा। चलिए अब बच्चों क्या हुआ, देखो जरा, अलकनंदा नदी जा रही है, अलकनंदा नदी के अंदर एक नदी मिलती है जिसका नाम है बच्चों नंदाकिनी। ये एक नदी आई उत्तराखंड से, इस नदी का नाम क्या है बच्चों? नंदाकिनी, नंदाकिनी, राइट। तो नंदाकिनी नदी किससे मिली? अलकनंदा से। सवाल यह है कहीं मिल रही है तो प्रयाग होगा, और इस प्रयाग का नाम है बच्चों नंद प्रयाग। ये जो प्रयाग है इसका क्या नाम है? तो इसका नाम है बच्चों नंद प्रयाग, राइट। तो यही हमारा अगला पॉइंट हो गया। क्या उत्तराखंड से नंदाकिनी निकलती है, उत्तराखंड से नंदाकिनी निकलती है, राइट। इंपॉर्टेंट पॉइंट एक और क्या, अलकनंदा और नंदाकिनी नंद प्रयाग में मिलती हैं, राइट। नेक्स्ट क्या है बच्चों? अलकनंदा, अलकनंदा और नंदाकिनी कहां पर मिलती हैं भाई? नंद प्रयाग में मिलती हैं, नंद प्रयाग में मिलती हैं, राइट बच्चों। तो अभी तक हमारे पास दो प्रयाग आ चुके हैं, एक आ चुका है विष्णु प्रयाग और एक क्या आ चुका है बच्चों? एक आ चुका है नंद प्रयाग, राइट। चलिए अब बच्चों नंद प्रयाग से भी आगे कौन सी नदी जा रही है? ये कौन सी नदी है? इसका नाम भी अलकनंदा ही है। इसका नाम भी क्या है बच्चों? अलकनंदा ही है, राइट। नंद प्रयाग से आगे कौन सी नदी आ रही है? अलकनंदा ही जा रही है। अब बच्चों आगे एक जगह है जिसका नाम है कर्ण प्रयाग। यहां पर एक जगह है, इसका क्या नाम है? कर्ण प्रयाग।
अब कर्णप्रयाग के अंदर बच्चों एक नदी मिलती है, कर्णप्रयाग से, सॉरी, कर्णप्रयाग में आकर एक नदी मिलती है, इसका नाम है बच्चों पिंडर नदी। ये कौन सी नदी थी बच्चों? उत्तराखंड से निकलती है ये भी, इसका क्या नाम है? पिंडर नदी, पिंडर नदी। तो पिंडर नदी, पिंडर नदी अलकनंदा से कहां पर मिलती है? नंद प्रयाग में मिलती है। यही अपना नेक्स्ट पॉइंट है। क्या? पिंडर नदी अलकनंदा से कर्णप्रयाग में मिलती है, कर्णप्रयाग में मिलती है। राइट बच्चों, ये डायग्राम काफी बड़ा होने वाला है, इसलिए धीरे धीरे बता रहा हूं, ध्यान से समझते रहना भाई, है ना, और साथ साथ इसको लिखते रहना, डायग्राम पे पहले फोकस करना पूरा का पूरा, ठीक है ना। चलिए कर्णप्रयाग हो गया। अब बच्चों कर्णप्रयाग से आगे जो नदी आ रही है उसका नाम भी क्या है? उसका नाम भी अलकनंदा ही है भाई, ये भी क्या है? अलकनंदा है। अभी भी आगे कौन सी नदी जा रही है? अलकनंदा ही जा रही है, ठीक। अब बच्चों यहां पर एक और प्रयाग है इधर, इसका नाम है बच्चों रुद्रप्रयाग। इस जगह का नाम क्या है? रुद्रप्रयाग। अब रुद्रप्रयाग में एक नदी आकर मिलती है। अब सवाल यह है सर कौन सी नदी आकर मिलती है रुद्रप्रयाग के अंदर? तो बच्चों यहां पर, यहां पर एक ग्लेशियर है, इसका नाम है चौराबाड़ी ग्लेशियर। क्या नाम है? चौराबाड़ी ग्लेशियर। कहां पर पड़ता है? उत्तराखंड में पड़ता है बच्चों। चौराबाड़ी ग्लेशियर, चौराबाड़ी ग्लेशियर से एक नदी आती है जिसका नाम है बच्चों मंदाकिनी। इस नदी का नाम क्या है? इस नदी का नाम है मंदाकिनी। और किससे मिलती है? अलकनंदा में। कहां पर? रुद्रप्रयाग में। इस नदी का नाम क्या है बोले तो मंदाकिनी। और किससे मिली? अलकनंदा से। कहां पर? रुद्रप्रयाग में। तो यही अपना नेक्स्ट पॉइंट है क्या कि मंदाकिनी चौराबाड़ी ग्लेशियर उत्तराखंड से निकलती है। मंदाकिनी चौराबाड़ी ग्लेशियर उत्तराखंड से निकलती है, उत्तराखंड से निकलती है, राइट। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कहता है? मंदाकिनी अलकनंदा से, मंदाकिनी अलकनंदा से रुद्रप्रयाग में मिलती है, रुद्रप्रयाग में मिलती है, राइट बच्चों। एक और प्रयाग आ गया भाई जिसका नाम क्या है? रुद्रप्रयाग। चलिए नेक्स्ट भाई आगे देखते हैं। अब देखो जरा, ये हो गया। अब बच्चों रुद्रप्रयाग, यहां से भी जो आगे नदी जा रही है इसका नाम क्या है? ये नदी, इसका नाम बच्चों अलकनंदा ही है। इसका नाम क्या है बोले तो अलकनंदा ही है बच्चों, ठीक। अब आगे यहां पर एक जगह है और इस जगह का नाम है बच्चों देवप्रयाग। इस जगह का नाम क्या है बच्चों? देवप्रयाग। अब जी देवप्रयाग में कौन आके मिलता है वो देख लो जरा। देवप्रयाग में कौन सी नदी आकर मिल रही है?
तो चोराबाड़ी ग्लेशियर उत्तराखंड हो गया, जहाँ से मंदाकिनी निकल रही है। उसी के नीचे बच्चों साइड में एक ग्लेशियर है, इसका नाम है गंगोत्री ग्लेशियर। यहाँ पर कौन सा ग्लेशियर है बच्चों? गंगोत्री ग्लेशियर। कहां पर पड़ता है? उत्तराखंड में। यहां से एक नदी जा रही है और इसका नाम क्या है? इसका नाम है बच्चों भागीरथी। इसका क्या नाम है बोले तो भागीरथी। और ये किससे जाकर मिलती है? अलकनंदा से जाकर मिलती है, राइट। तो next important point, Gangotri glacier Uttarakhand से भागीरथी नदी निकलती है, भागीरथी नदी निकलती है, right. Next important point, Bhagirathi और अलकनंदा, भागीरथी और अलकनंदा कहां पर मिलती हैं? देवप्रयाग में मिलती हैं, देवप्रयाग स्लैश गोमुख में मिलती हैं। और यहीं से, और यहीं से गंगा नदी निकलती है, और यहीं से गंगा नदी निकलती है, राइट बच्चों। तो कहने का मतलब यह है कि ये जो अब आगे नदी जाएगी इसका क्या नाम होने वाला है बच्चों? इसका नाम होने वाला है गंगा। और मैंने आपको बताया था गंगा का उद्गम स्थल क्या है बच्चों? गंगा का उद्गम स्थल क्या है? देवप्रयाग। इसी को क्या बोलते हैं? गोमुख बोलते हैं। क्लियर है बच्चों? सारे के सारे प्रयाग आपको समझ में आ गए होंगे, राइट। सारे के सारे प्रयाग आपको समझ में आ गए। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों, ये जो भागीरथी नदी है ना बच्चों, भागीरथी पर भारत का सबसे ऊंचा बांध है, इंडियाज हाईएस्ट डैम, और उसका नाम क्या है बच्चों? उसका नाम है टिहरी बांध। यहां पर बच्चों ये बांध है, इसका नाम क्या है बच्चों? इसका नाम है टिहरी बांध। क्वेश्चन आए भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? टिहरी बांध। कहां पर पड़ता है? उत्तराखंड में पड़ता है। तो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बन गया अपने लिए, क्या? तो देखो जरा, भागीरथी पर, भागीरथी पर भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध कहां पर है बच्चों? उत्तराखंड में टिहरी बांध स्थित है, राइट बच्चों। भागीरथी पर क्या है बच्चों? भारत का सबसे ऊंचा बांध स्थित है, और उस सबसे ऊंचे बांध का क्या नाम है? तो बच्चों वो जो सबसे ऊंचा बांध है उस सबसे ऊंचे बांध का नाम क्या है बोले तो टिहरी बांध। टिहरी बांध कहां पर पड़ता है बच्चों? तो भागीरथी नदी पर पड़ता है, उत्तराखंड के अंदर। ऊंचाई कितनी है? तो दो सौ पैंसठ मीटर बच्चों। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो दो सौ पैंसठ मीटर। क्लियर है?
समझ में आ गया इतना मुद्दा, है ना? चलिए एक और बात बच्चों, यहाँ पर हम सारे प्रयाग भी लिख लेते हैं, ठीक है ना, प्रयाग भी लिख लेते हैं, प्रयाग पूछे जाते हैं कई बार, कहता है उत्तर से दक्षिण क्रम में लगाए। कौन कौन से देखो, विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, है ना। कौन कौन से? सबसे पहला विष्णु प्रयाग, दूसरा नंद प्रयाग, दूसरा कौन सा है बच्चों? नंद प्रयाग, तीसरा कर्ण प्रयाग, चौथा रुद्र प्रयाग एंड पांचवा कौन सा है बच्चों? देव प्रयाग, देव प्रयाग, राइट। यही पांचों है ना। चलिए विष्णु प्रयाग हो गया, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग और देव प्रयाग। अब अपने को यह लिखना है कि भैया यहाँ पर कौन कौन सी नदियां आकर मिलती हैं। तो विष्णु प्रयाग में कौन मिलता है? विष्णु गंगा और धौली गंगा। विष्णु कौन कौन मिलता है बच्चों? तो यहाँ पर मिलता है विष्णु गंगा और धौली गंगा मिलती है, विष्णु गंगा और धौली गंगा, राइट। उसके बाद बच्चों नंद प्रयाग देख लो जरा, नंद प्रयाग में कौन कौन मिलता है? अलकनंदा और नंदाकिनी। कौन कौन मिलता है? अलकनंदा और नंदाकिनी, अलकनंदा और नंदाकिनी, राइट। नेक्स्ट है बच्चों कर्ण प्रयाग। कर्ण प्रयाग में कौन कौन मिलता है? कर्ण प्रयाग में अलकनंदा और पिंडर नदी। कौन है? अलकनंदा और पिंडर नदी, पिंडर नदी। नेक्स्ट है बच्चों रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग में कौन कौन मिलता है? रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी, अलकनंदा और मंदाकिनी, अलकनंदा और मंदाकिनी, राइट बच्चों। उसके बाद लास्ट है बच्चों देवप्रयाग। देवप्रयाग में देखो कौन कौन मिल रहा है? अलकनंदा और भागीरथी। तो देवप्रयाग में कौन कौन मिल रहा है? अलकनंदा और भागीरथी, भागीरथी, राइट बच्चों। क्लियर है इतना मुद्दा, समझ में आ गया? चलिए तो बच्चों ये थी सारी की सारी चीजें। तो प्रयाग आपको समझ में आ गए होंगे, गंगा नदी अब आ चुकी है। अब एक एक करके हम क्या करेंगे, एक एक करके समझेंगे कि भैया गंगा की और कौन कौन सी सहायक नदियां हैं। और अभी हम क्या देखने वाले हैं कि भैया गंगा की और कौन कौन सी क्या है, सहायक नदियां हैं। ठीक है बच्चों, चलिए इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं, ठीक है ना। इसलिए मैंने पहले कहा आपको आप डायग्राम साथ साथ बनाते रहिए, क्योंकि डायग्राम काफी लंबा बन जाएगा अभी, ठीक है ना, तो फिर आपको दिक्कत होगी बनाने में। चलिए अब बच्चों एक और चीज इंपॉर्टेंट चीज यहां पर अब बात करते हैं बच्चों यमुना नदी के बारे में। बच्चों उत्तराखंड के अंदर एक ग्लेशियर, इसका नाम है बच्चों बंदरपूंछ ग्लेशियर। यहां पर एक ग्लेशियर है, इसका नाम है बंदरपूंछ ग्लेशियर।
कहां पर पड़ता है? उत्तराखंड में पड़ता है। यहां से एक नदी आ रही है जो कि सीधा जाकर किससे मिलेगी? गंगा से मिलेगी बच्चों। सीधा जाकर किससे मिलेगी? गंगा से मिलेगी। और उस नदी का नाम क्या है बच्चों? उस नदी का नाम है यमुना। और गंगा से ये नदी कहां पर मिलती है? यहां पर मिलती है बच्चों, इस जगह पर। और ये कौन सी जगह है बच्चों? इस जगह का नाम है प्रयागराज। इस नदी का नाम, यहाँ जगह का नाम क्या है? प्रयागराज, यूपी में ये पड़ता है। और इस नदी का नाम क्या है बोले तो, तो इस नदी का नाम है बच्चों यमुना। इस नदी का नाम क्या है? यमुना। तो एक और क्वेश्चन बन गया कि भैया गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? यमुना। यमुना किससे मिल, गंगा से कहां पर मिलती है? तो प्रयागराज यूपी में मिलती है। और यमुना निकलती कहां से? तो बंदरपुंछ ग्लेशियर उत्तराखंड से मिल, निकलती है। यमुना के बारे में हालांकि हम अलग से पढ़ेंगे, यमुना के बारे में हम अलग से पढ़ेंगे, लेकिन बच्चों सबसे यही चलो मैं बता ही देता हूँ, ठीक है, या फिर लास्ट में बता दूंगा, पर पहले ये देख लीजिएगा कि गंगा यमुना कहां पर मिलती है, तो प्रयागराज यूपी में मिलती हैं। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों? गंगा और यमुना, गंगा और यमुना प्रयागराज यूपी में मिलती हैं, यूपी में मिलती हैं, right. Next important point, Yamuna Ganga की सबसे लंबी सहायक नदी है, ट्रिब्यूटरी है भाई, ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन पूछे गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है, तो यमुना। इवन बच्चों यमुना जो है ना, यमुना ये भारत की सबसे लंबी सहायक नदी है, ये भी ध्यान रखिएगा। यमुना भारत की सबसे लंबी सहायक नदी भी है। जितनी भी सहायक नदियां हैं पूरे भारत के अंदर, उन सब में से सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है, तो जवाब क्या आएगा बच्चों? यमुना। तो यमुना भारत की सबसे लंबी सहायक नदी है, राइट बच्चों, क्लियर है इतना मुद्दा। चलिए अब बच्चों गंगा की अगर मैं बात करूं ना बच्चों, गंगा की, तो एक जगह है हरिद्वार, नाम सुना होगा हरिद्वार। बच्चों हरिद्वार से यहां पर कहीं हरिद्वार पड़ेगा बच्चों, तो हरिद्वार से क्या है बच्चों, हरिद्वार से गंगा नदी मध्यवर्ती मैदानों में प्रवेश करती है। मध्यवर्ती मैदान आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं क्या है, राइट। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कहता है यहां पर कि गंगा नदी, गंगा नदी हरिद्वार से भारत के मध्यवर्ती मैदानों में, मध्यवर्ती मैदानों में प्रवेश करती है, मध्यवर्ती मैदानों में प्रवेश करती है, राइट बच्चों। कहां से प्रवेश करती है? तो भैया हरिद्वार से मध्यवर्ती मैदानों में प्रवेश करती है, राइट बच्चों। अच्छा अब एक इंपॉर्टेंट बात भाई, क्वेश्चन, अब मैं सहायक नदियों के बारे में जानने पढ़ाने वाला हूं गंगा की। क्वेश्चन कहेगा कि भैया गंगा की सबसे पहली सहायक नदी कौन सी है बच्चों, पहली सहायक नदी। तो बच्चों यूके, उत्तराखंड के अंदर एक जगह है जिसका नाम है नामिक ग्लेशियर। यहां पर एक जगह है, इसका क्या नाम है? इसका नाम है बच्चों नामिक ग्लेशियर।
नामिक ग्लेशियर। आई होप ये विजिबल होगा, बिल्कुल विजिबल है भाई, राइट। तो यहाँ से एक नदी आती है बच्चों, इस नदी का नाम है रामगंगा। इस नदी का नाम क्या है? रामगंगा। और बच्चों ये गंगा से आकर मिलती है, कहां पर आकर मिलती है गंगा से? तो यहां पर मिलती है, जगह का नाम है बच्चों कन्नौज। इस जगह का नाम क्या है? कन्नौज। कहां पर पड़ता है? यूपी में पड़ता है बच्चों। तो क्वेश्चन पूछे गंगा की पहली सहायक नदी कौन सी है, तो जवाब क्या होगा बच्चों? रामगंगा, राइट। तो इसके यहां पर सबसे पहला पॉइंट, गंगा की पहली सहायक नदी कौन सी है? पहली सहायक नदी गंगा की, तो जवाब क्या होगा बच्चों? रामगंगा। रामगंगा। रामगंगा के बारे में क्वेश्चन क्या क्या बनेंगे बच्चों? सबसे पहली बात, यह नामिक ग्लेशियर उत्तराखंड से निकलती है। यह नामिक ग्लेशियर उत्तराखंड से निकलती है, उत्तराखंड से निकलती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों रामगंगा के बारे में? यह गंगा से, यह गंगा से कन्नौज यूपी में मिलती है। गंगा से कन्नौज यूपी में मिलती है, कन्नौज यूपी में मिलती है, राइट बच्चों। क्लियर हो गया इतना फंडा, समझ में आ गया? चलिए तो भैया अब भैया अब देखो, प्रयागराज में यमुना से मिल ली है, ठीक है। अब बच्चों अगर मैं यमुना के बारे में बताऊं तो यमुना के बारे में भी आपको बहुत सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, यमुना नदी के बारे में भी। सबसे पहली बात, हम यमुना के बारे में साथ साथ लिख ही लेते हैं, ठीक है। गंगा तो पढ़ ही रहे हैं, लेकिन साथ साथ आप यमुना के बारे में भी लिखते चलिए, ठीक है। वैसे तो मेन डिटेल गंगा के बारे में बता रहा हूँ मैं, पर आप यमुना के बारे में लिख ही लो साथ साथ। यमुना के बारे में क्या कि भैया ये कहाँ से निकलती है? तो बंदरपूंछ की पहाड़ियाँ उत्तराखंड से निकलती है। यह बंदरपूंछ ग्लेशियर कह लो, बंदरपूंछ पहाड़ियाँ उत्तराखंड से निकलती है, उत्तराखंड से निकलती है, राइट। अच्छा, ये मैंने आपको बता ही दिया कि भैया ये क्या है, यमुना की सबसे लंबी सहायक नदी है, वो मैंने आपको बता ही दिया, राइट। अच्छा अच्छा, यम, यमुना गंगा से कहाँ पर मिलती है? तो प्रयागराज यूपी में मिलती है, ये भी हमने देख लिया। अब बच्चों गंगा यमुना के बारे में अगर हम पढ़ें बच्चों, यमुना के बारे में, तो यमुना के बारे में कुछ एक चीजें और आपको पता होनी चाहिए भाई। यमुना के बारे में, यमुना के सहायक नदियों के बारे में जानते हैं, यमुना के सहायक नदियों के बारे में देखो जरा बच्चों, यमुना जा रही है, जाकर मिल गई गंगा से, ठीक है। अब बच्चों यमुना की बात करूं तो यहां पर एक पहाड़ी है बच्चों, इसका नाम है जनपाव की पहाड़ियां, जनपाव हिल्स, जनपाव की पहाड़ियां कहां पर पड़ती हैं बच्चों? ये मध्य प्रदेश में पड़ती हैं। जनपाव की पहाड़ियां कहां पर है? मध्य प्रदेश में बच्चों। तो यहां से एक नदी निकलती है बच्चों, जो किससे जाकर मिलती है? यमुना से जाकर मिलती है। यहां पर जगह का नाम क्या है? यूपी। यूपी में कहां पर? इटावा। जगह का नाम है इटावा, कहां पर पड़ता है? यूपी में। तो इटावा में जाकर ये जो नदी है इसका नाम क्या है बच्चों? इसका नाम है चंबल नदी। चंबल नदी। तो चंबल नदी क्या करती है बच्चों? चंबल नदी यमुना में जाकर मिलती है कहां पर? यूपी के इटावा में।
सॉरी, ठीक है बच्चों। तो नेक्स्ट, अ, यमुना के बारे में आपको बता रहा था। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों इसके बारे में, देखो यमुना गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी है, पर अगर क्वेश्चन पूछे कि यमुना की सबसे बड़ी या सबसे लंबी सहायक नदी, तो जवाब क्या हो जाएगा? चंबल, राइट। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, यमुना की सबसे बड़ी सहायक नदी, सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है बच्चों? तो जवाब क्या आएगा? चंबल, चंबल नदी, राइट, चंबल नदी हो गया। अच्छा, चंबल नदी के बारे में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कहां से निकलती है? यह जनपाओ की पहाड़ियां मध्य प्रदेश से निकलती है, जनपाओ की पहाड़ियां मध्य प्रदेश से निकलती है, मध्य प्रदेश से निकलती है, राइट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों, यह यमुना से कहां पर मिलती है? यह यमुना से इटावा यूपी में मिलती है, इटावा यूपी में मिलती है, राइट बच्चों, क्लियर हो गया। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट बात बताऊं आपको। अब ये जो चंबल नदी जो अभी हमने देखी ना मैप पे, ये जो चंबल नदी देखी, चंबल की भी एक सहायक नदी है। अब चंबल की सहायक नदी कौन सी है भाई? तो बच्चों मध्य प्रदेश के अंदर एक जगह है काकरीबाड़ी पहाड़ियां, काकरीबाड़ी पहाड़ी है एक मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। यहां से एक नदी निकलती है जो चंबल में जाकर गिरती है, और इस नदी का नाम है बच्चों शिप्रा नदी। इस नदी का नाम क्या है बच्चों? शिप्रा नदी। क्या है? शिप्रा। उज्जैन इसी किनारे स्थित है ना, उज्जैन इसी किनारे स्थित है, शिप्रा के किनारे, जो कि, अ, चंबल से मिलती है। कहां पर मिलती है? जगह का नाम क्या है? मंदसौर। जगह का नाम क्या है? मंदसौर। तो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे लिए क्या क्वेश्चन पूछे, शिप्रा नदी चंबल में गिरती है, ऐसे लिख लेते हैं यहीं पर, शिप्रा नदी मंदसौर में, मंदसौर में चंबल में गिरती है, मंदसौर में चंबल में गिरती है, राइट। अच्छा, शिप्रा नदी आ गई, तो शिप्रा नदी के बारे में लिख लो अब। शिप्रा नदी, इसके बारे में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई शिप्रा नदी के बारे में? यह कहां से निकलती है? यह काकरीबाड़ी पहाड़ी मध्य प्रदेश से निकलती है, एमपी से निकलती है, राइट। और इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों शिप्रा नदी के बारे में? और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है शिप्रा के बारे में? तो दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है बच्चों, इसके किनारे उज्जैन स्थित है, इसके किनारे उज्जैन स्थित है, उज्जैन स्थित है। राइट बच्चों, क्लियर है ये फंडा? तो बच्चों जितने पॉइंट बता रहा हूँ ना साथ साथ लिखते चलना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, नहीं तो कंफ्यूजन बहुत हो गया आगे चलकर आपको फिर, ठीक है। चलिए, तो हम यमुना के सहायक नदियां पढ़ रहे थे, वापस यमुना में आ जाओ भाई, वापस यमुना में आ जाओ। तो चंबल नदी, ठीक है, इटावा। उसके बाद बच्चों विंध्याचल, विंध्याचल से एक और नदी निकलती है बच्चों, यहां पर है विंध्याचल, विंध्याचल पर्वतमाला एमपी के अंदर। यहां से एक और नदी निकलती है बच्चों, जो कि किसकी सहायक नदी है? यमुना की सहायक नदी है, और इस नदी का नाम है बच्चों बेतवा। नदी का नाम क्या है बच्चों? बेतवा, राइट। और बेतवा नदी यमुना से कहां पर जाकर मिलती है? तो जगह का नाम है बच्चों हमीरपुर, यूपी में है ये बच्चों। इस जगह का नाम क्या है? हमीरपुर। ये भी कहां पर पड़ता है? यूपी में पड़ता है, राइट बच्चों। क्लियर हो गया इतना फंडा। चलिए अब आगे देखते हैं, और कोई सहायक नदी है क्या? बिल्कुल है भाई, यमुना की एक और सहायक नदी आपको पता होनी चाहिए बच्चों, बेतवा होगी। नेक्स्ट आता है बच्चों कैमूर हिल्स, कैमूर हिल्स, कैमूर की पहाड़ियां, कैमूर की पहाड़ियां ये कहां पर है बच्चों? मध्य प्रदेश के अंदर ही है। अब यहां से एक नदी निकलती है बच्चों जो कि यमुना में जाकर गिरती है, और इस नदी का नाम है बच्चों केन। क्या नाम है? केन। अब सवाल यह है <coughs> कहां पर गिरती है? <coughs> तो जगह का नाम है बच्चों बांदा, बांदा यूपी में। यानी कि बच्चों यमुना के सहायक नदियों की बात करूं तो कौन कौन सी? चंबल, बेतवा और केन, राइट। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? यमुना की सहायक नदियां, यमुना की सहायक नदियां कौन कौन सी हैं बच्चों? चंबल, बेतवा और केन, राइट। अच्छा, चंबल के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, बेतवा और केन के बारे में अपने को जानना है। केन कहां से निकलती है बच्चों? केन निकलती है यह कैमूर की पहाड़ियां मध्य प्रदेश से निकलती है, मध्य प्रदेश से निकलती है, राइट। दूसरा पॉइंट क्या है? यह यमुना से, यह यमुना से बांदा यूपी में मिलती है। यमुना से कहां पर मिलती है? बांदा यूपी में मिलती है, राइट। अच्छा, बेतवा मैंने अभी जस्ट आपको मैप में दिखाई, देख लो। <clears throat> बेतवा कहां से निकलती है? विंध्याचल मध्य प्रदेश से निकलती है, और कहां पर मिलती है? हमीरपुर यूपी में मिलती है। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बेतवा के बारे में क्या है? यह विंध्याचल मध्य प्रदेश से निकलती है, मध्य प्रदेश से निकलती है, राइट। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? यह यमुना से, यह यमुना से हमीरपुर यूपी में मिलती है, हमीरपुर यूपी में मिलती है। राइट बच्चों, क्लियर हो गया इतना फंडा। चलिए, तो यमुना के सहायक नदियों के बारे में हम लोगों ने जान लिया, राइट। तो अभी जैसे हम अगर इस डायग्राम को देखें ना, अगर ध्यान से देखो, ये कोई डायग्राम ऐसे दिखेगा आपको। अब देखो कितनी नदियों के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया, क्लियर तो नहीं दिख रहा होगा, लेकिन डायग्राम इसलिए बोल रहा हूँ बच्चों सासा बनाते चलिएगा, अभी तो आगे और भी जाएगा ये डायग्राम, अभी तो आगे और भी बनेगा, तो इसलिए बोल रहा हूँ डायग्राम को सासा बनाते चलिएगा और कोशिश कीजिएगा इसे लैंडस्केप मोड पे बनाएं आप अपनी नोटबुक पे, छोटे छोटे अक्षरों में लिखिएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं छोटा छोटा लिख नहीं सकता तो इसलिए मैं ऐसे पढ़ा रहा हूँ बच्चों यहाँ पे। चलिए थोड़ा सा जूम इन कर देते हैं, अब अब इस पर आ जाओ, ठीक है। चलिए, तो हम प्रयागराज पहुंच गए थे बच्चों। अब प्रयागराज से आगे नदी चली जाती है बच्चों, गंगा नदी आगे चली जाती है। फिर एक जगह आती है यूपी के अंदर यहां पर, और इस जगह का नाम है बच्चों गाजीपुर। जगह का नाम क्या है बच्चों? गाजीपुर, यूपी में। अब गाजीपुर के अंदर एक नदी आकर मिलती है, गाजीपुर के अंदर एक नदी आकर मिलती है गंगा के अंदर, और उस नदी का नाम क्या है बच्चों? उस नदी का नाम है गोमती। गोमती कहां से निकलती है? फुलहार झील, यूपी में। यहां पर एक जगह है फुलहार झील बोलते हैं इसको, कहां पर है? यूपी में। आ, नदी का नाम क्या है बच्चों? गोमती। तो क्वेश्चन, गोमती नदी कहां से निकलती है? फुलहार झील यूपी से निकलती है, और गंगा से कहां पर आके मिलती है? तो गाजीपुर यूपी में मिलती है। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लिख ही लेते हैं बच्चों। तो यमुना के बारे में हम लोगों ने पढ़ ही लिया था। अच्छा हाँ, यमुना के बारे में एक और पॉइंट लिख देता हूं यहाँ पे। यमुना के बारे में लगे एक पॉइंट लिख देता हूं पहले वो। यमुना हथनीकुंड बैराज से भारत के मध्यवर्ती मैदानों में प्रवेश करती है, प्रवेश करती है। राइट बच्चों, हथनीकुंड बैराज आप लोगों ने हरियाणा जी के में पढ़ा होगा, ठीक है। Hathnikund barrage that is in Yamunanagar, यहां से मध्यवर्ती मैदान में प्रवेश करती है। चलिए गंगा के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या बताया था मैंने? गोमती फुलहार झील यूपी से निकलती है। गोमती फुलहार झील यूपी से निकलती है और गंगा से गाजीपुर यूपी में, गाजीपुर यूपी में मिलती है, गाजीपुर यूपी में मिलती है, राइट। ये भी क्लियर हो गया। चलिए अब हम गंगा नदी को आगे लेकर चलते हैं, वापस से डायग्राम पे आओ। गंगा नदी गाजीपुर पहुंच गई। अब बच्चों आगे गाजीपुर के बाद ये नदी बिहार में एंटर कर जाती है और एक जगह आती है जिसका नाम है बच्चों यहाँ पर छपरा। जगह का नाम क्या है बच्चों? छपरा। कहां पर पड़ता है ये? बिहार में पड़ता है बच्चों, Chhapra that is in Bihar. अब बच्चों यहां पर कौन सी नदी मिल रही है भाई, इस चीज को देखिए जरा। बच्चों छपरा बिहार में एक नदी आकर मिलती है और उस नदी का नाम है बच्चों घाघरा, राइट। उत्तराखंड से यह नदी आती है, ठीक है, यहाँ पर है उत्तराखंड, यहाँ से एक नदी आती है और इस नदी का नाम क्या है बच्चों? घाघरा। बच्चों घाघरा को सरयू नदी भी बोलते हैं, सरयू नदी भी बोलते हैं। ये वही नदी है जिसके किनारे अयोध्या स्थित है, राइट। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों? घाघरा नदी को सरयू नदी भी कहते हैं, सरयू नदी भी कहते हैं, और यह गंगा से छपरा बिहार में मिलती है, गंगा से छपरा बिहार में मिलती है, छपरा बिहार में मिलती है, राइट बच्चों। एक और चीज, सरयू नदी के किनारे क्या है बच्चों? सरयू नदी, इसी के किनारे अयोध्या स्थित है, इसी के किनारे अयोध्या स्थित है। क्लियर है बच्चों, समझ में आ रहा है? आज थोड़ी तबीयत भी खराब है भाई, है ना। अच्छा, घाघरा के बारे में, घाघरा के बारे में एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है, देखो मैंने आपको बताया था कि गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है। गंगा की पहली सहायक नदी हम लोग निकली रामगंगा। गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी <coughs> कौन सी है? यमुना है। क्वेश्चन पूछे गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी बताओ, बड़ी, लंबी तो यमुना है लेकिन बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो घाघरा आएगा बच्चों, राइट। तो ध्यान रखिएगा, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी, तो बच्चों सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है गंगा की? तो अब जवाब क्या आएगा बच्चों? जवाब आएगा घाघरा। छह सौ छियानवे किलोमीटर इसकी लेंथ है, लेकिन इसके अंदर वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, यमुना से ज़्यादा वॉल्यूम है, ठीक है ना, इसलिए ये क्या हो जाएगी? बड़ी सहायक नदी। लंबी पूछेगा तो जवाब क्या होगा? लंबी पूछेगा तो जवाब होगा यमुना, और बड़ी पूछेगा तो जवाब क्या होगा? जवाब होगा बच्चों घाघरा। क्लियर है बच्चों, समझ में आ गई? अच्छा चलिए नेक्स्ट देखते हैं भाई, तबीयत सच में यार खराब होती जा रही है अब तो। अच्छा, घाघरा नदी को सरयू नदी भी कहते हैं, ठीक है। हम डायग्राम पे थे, चलिए डायग्राम पे आते हैं, वापस से डायग्राम पे आते हैं। चलो तो बच्चों हम कहाँ पहुंच गए? छपरा। छपरा के बाद बच्चों आगे एक जगह आती है पटना।
नदी आगे बढ़ी और यहां पर एक जगह है बच्चों, बिहार की राजधानी, इसका नाम क्या है? पटना, राइट। और नीचे बच्चों यहां पर एक जगह है अमरकंटक का पठार, अमरकंटक का पठार। अमरकंटक का पठार बच्चों मध्य प्रदेश के अंदर है, मध्य प्रदेश के अंदर है। अमरकंटक के पठार से एक नदी निकलती है बच्चों, जो किससे मिलती है? जो गंगा से जाकर मिलती है। कहां पर? पटना में जाकर मिलती है बच्चों। ध्यान रखिएगा, अमरकंटक के पठार से, अमरकंटक के पठार से एक नदी निकलती है जो कहां पर जाकर मिलती है? पटना में जाकर मिलती है गंगा से। <coughs> और इस नदी का नाम क्या है बच्चों? इस नदी का नाम है सोन। क्या नाम है? सोन। ध्यान रखिएगा बच्चों, अमरकंटक के पठार से नर्मदा भी निकलती है, जो नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगा। अमरकंटक के पठार से नर्मदा भी निकलती है, लेकिन नर्मदा पश्चिम की ओर बहती है और सोन उत्तर की ओर बहती है। तो अमरकंटक के पठार से दो प्रकार की नदियां निकलती हैं, एक नर्मदा और एक कौन से निकलती है? सोन। सोन किससे मिलती है? गंगा से। कहां पर? पटना में, राइट। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों? अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट, जस्ट अ मिनट, चलिए। तो अमरकंटक के पठार मध्य प्रदेश से सोन नदी निकलती है, सोन नदी निकलती है और गंगा से, गंगा से पटना बिहार में मिलती है, गंगा से पटना बिहार में मिलती है, पटना बिहार में मिलती है, राइट बच्चों। क्लियर हो गया इतना मुद्दा। चलिए वापिस से आओ भाई, नदी हमारी गंगा नदी हमारी कहाँ पहुंच चुकी है? गंगा नदी हमारी पटना पहुंच चुकी है। तो गंगा नदी को आगे लेकर जाएं। आगे बच्चों बिहार में एक जगह है सोनपुर, राइट। बिहार में यहां पर एक जगह है, जगह का नाम क्या है? सोनपुर। सोनपुर। अब सोनपुर में कौन सी नदी आकर मिल रही है उसको देखते हैं जरा। पहले हम इसको थोड़ा सा साइड कर देते हैं, आगे नदी भी आगे और भी जाएगी भाई अभी तो, ठीक है। तो बच्चों देखो जरा, बच्चों यहां पर है नेपाल, ठीक। अब नेपाल से एक नदी आ रही है जो कि Sonpur, that is in Bihar. Sonpur कहां पर पड़ता है बच्चों? बिहार में पड़ता है। तो यहां पर आकर एक नदी मिल रही है सोनपुर बिहार में, और उस नदी का नाम क्या है बच्चों? तो उस नदी का नाम है गंडक। उस नदी का नाम क्या है? गंडक, राइट। तो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे लिए क्या बन गया? नेपाल से गंडक नदी निकलती है, गंडक नदी निकलती है और गंगा से सोनपुर बिहार में मिलती है। गंगा से क्या करती है वो? सोनपुर बिहार में मिलती है। राइट बच्चों, चलिए तो ये नदी भी होगी हमारी। अब आगे बढ़ते हैं भाई, नदी हमारी कहाँ पहुँच गई अब? सोनपुर। सोनपुर के बाद बच्चों अगली एक जगह है, उसका नाम है बच्चों कुर्सेला, ये भी बिहार में है बच्चों। अब अगली जगह आएगी बच्चों यहाँ पर, और इस जगह का नाम क्या है? इस जगह का नाम है बच्चों कुर्सेला। ये भी कहाँ पर है बच्चों? बिहार में है, बिहार में। अब ऊपर से यहाँ से एक नदी आई, ये निकल रही है नेपाल से, और ये नदी भी आकर किसमें गिर गई? गंगा के अंदर गिर गई। जगह कहाँ पर है? कुर्सेला। कुर्सेला कहाँ पर पड़ता है? बिहार में पड़ता है। और इस नदी को बोलते हैं बच्चों कोसी। क्या नाम है? कोसी, राइट। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं भाई, अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट, नेपाल से कोसी नदी निकलती है, कोसी नदी निकलती है और गंगा से कुर्सेला बिहार में मिलती है। कहां पर मिलती है भाई? कहां पर मिलती है? तो कुर्सेला बिहार में मिलती है। राइट बच्चों, क्लियर हो गया इतना फंडा, समझ में आ गया? अच्छा, कोसी नदी के बारे में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूं बच्चों आपको। कोसी नदी के बारे में, इसे बिहार का शोक भी कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों इसे? इसे बिहार का शोक भी कहते हैं, बिहार का शोक भी कहते हैं, क्योंकि इस नदी की वजह से क्या होता है, हर साल बाढ़ आती है, हर साल बाढ़ आती है बिहार के अंदर, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? बिहार का शोक। एक और इंपॉर्टेंट बात बच्चों, यह विश्व में सबसे ज्यादा मार्ग बदलती है। यह भी पॉइंट लिख लेना आप लोग कि भैया कोसी नदी के बारे में कि भैया विश्व में सबसे ज्यादा मार्ग बदलने वाली नदी कौन सी है, तो कोसी नदी है बच्चों, ये भी ध्यान रखिएगा। विश्व में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा मार्ग बदलने वाली नदी, विश्व में सबसे ज्यादा मार्ग बदलने वाली नदी कौन सी है, तो जवाब क्या होगा बच्चों? कोसी नदी। जवाब क्या है? कोसी नदी। राइट बच्चों, क्लियर हो गया। चलिए यहां तक डायग्राम कंप्लीट हो गया होगा, अभी दोबारा भी समझाऊंगा diagram, you don't have to worry, ठीक है। कुर्सेला बिहार तक हमारी नदी पहुंच गई। आगे एक जगह आती है बच्चों गोदारी घाट, नदी आगे गई, यहां पर एक जगह आई बच्चों इधर, और जगह का नाम क्या है बच्चों? गोदारी घाट, राइट। अब बच्चों इस गोदारी घाट के अंदर भी आकर एक नदी मिलती है, गोदारी घाट, ये माँ की एक नदी मिलती है, नदी का नाम है बच्चों महानंदा, जो कि दार्जिलिंग से निकलती है बच्चों, पश्चिम बंगाल से, दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल से निकलती है, गोदारी घाट में आकर मिल रही है। नदी का नाम क्या है? महानंदा। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों? महानंदा दार्जिलिंग से निकलती है, दार्जिलिंग से निकलती है और दार्जिलिंग से निकलती है और गंगा से गोदारी घाट, पश्चिम बंगाल में है ये, गोदारी घाट में आकर मिलती है, गोदारी घाट में आकर मिलती है। राइट बच्चों, क्लियर हो गया इतना मुद्दा, समझ में आ गई? चलिए, तो हमारी गंगा नदी कहां पर पहुंच गई लास्ट में? गोदारी घाट। राइट बच्चों, अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों, ये जो है ना गंगा की लास्ट सहायक नदी थी महानंदा। क्वेश्चन पूछा जाता है कि गंगा की आखिरी सहायक नदी कौन सी है, तो जवाब क्या होगा बच्चों? महानंदा। तो वो पॉइंट यहां पर ऐड कर लो बच्चों, गंगा की आखिरी सहायक नदी, आखिरी सहायक नदी, इसका नाम क्या है बच्चों? तो इसका नाम है बच्चों महानंदा। नाम क्या है बोले तो महानंदा। ये गंगा की आखिरी सहायक नदी है। क्लियर है बच्चों, समझ में आ गया? अब बच्चों वापस अगर मैं मैप पे आऊं ना, अब यहां पर गंगा नदी क्या करती है, गंगा नदी दो टुकड़ों में टूट जाती है। एक टुकड़ा तो चला जाता है इसका भैया बांग्लादेश में, और एक टुकड़ा क्या होता है बच्चों पश्चिम बंगाल में आ जाता है इधर, ठीक है ना। एक टुकड़ा तो कहां चला गया बांग्लादेश के अंदर, अभी हम बनाएंगे उसको भी। और एक टुकड़ा क्या करता है बच्चों, एक टुकड़ा आ जाता है पश्चिम बंगाल में। और ये जो पश्चिम बंगाल वाला जो हिस्सा है इसको बोलते हैं बच्चों हुगली नदी। इसको क्या बोलते हैं? हुगली नदी, हुगली नदी। और ये नदी आगे जाकर कहां गिर जाती है भैया? ये तो पश्चिम बंगाल में गिर जाती है। कहां पर? बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में, ठीक, राइट। उसके बाद बच्चों एक हिस्सा कहां चला गया इसका, एक हिस्सा चला गया बच्चों इसका बांग्लादेश में। अब एक चीज समझने वाली है बच्चों, ध्यान से समझना जरा। मैं पहले डायग्राम को छोटा कर दूं बिल्कुल। चलिए अब बच्चों ब्लैक मार्कर ठीक है, यहां पर ना एक जगह है इधर, यहां से एक नदी आ रही है भाई, और इस नदी का नाम है बच्चों ब्रह्मपुत्र नदी। देखते रहना ध्यान से, ये आ गई ब्रह्मपुत्र नदी, अरुणाचल प्रदेश से एंटर की। हालांकि ब्रह्मपुत्र के बारे में मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको पढ़ाऊंगा, ब्रह्मपुत्र के बारे में नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगा, लेकिन आप बस इतना जानो, मानसरोवर झील तिब्बत से ब्रह्मपुत्र नदी आई, अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करी यंगजब दर्रा से, और बांग्लादेश में आ गई, और किससे मिली है? गंगा से मिली है। अब इस डायग्राम को बड़ा कर दो भाई, अब इस डायग्राम को बड़ा कर दो, अब ध्यान से देखना जरा, ठीक है ना। अब बच्चों ये जो मैं डॉटेड सर्कल लगा रहा हूं ना, जस्ट अ मिनट, ये जो मैं डॉटेड सर्कल लगा रहा हूं ये है बच्चों बांग्लादेश। ये क्या है भाई? ये तो हो गया बांग्लादेश, ब्रह्मपुत्र के बारे में डिटेल में कल पढ़ाऊंगा, ठीक है ना, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। यहां पर बस ब्रह्मपुत्र जान लो कि ब्रह्मपुत्र आ चुकी है। तो ये जो नदी है बच्चों ये कौन सी है? ये तो हो गई भैया ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र। ये कौन सी है बच्चों? ये तो है गंगा। इधर कौन सी आ गई? ये हो गई हुगली नदी, राइट। अब बच्चों गंगा नदी भारत में जब तक है तब तो इसे गंगा ही कहेंगे, लेकिन बच्चों गंगा नदी जैसे ही बांग्लादेश में एंटर करती है तब इसे कहते हैं बच्चों पद्मा। क्या कहते हैं? पद्मा। अच्छा, इधर तक भारत ही है, ब्रह्मपुत्र को भारत में भारत ही कहते हैं। जैसे ब्रह्मपुत्र बांग्लादेश में एंटर करती है तब इसको बोलते हैं बच्चों जमुना। क्या बोलते हैं? जमुना। तो हमारे लिए दो और इंपॉर्टेंट पॉइंट बन गए बच्चों, कौन कौन से? कि भैया गंगा को बांग्लादेश में पद्मा और ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में जमुना कहते हैं। क्या कहते हैं? जमुना कहते हैं, राइट बच्चों। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों, वापस से डायग्राम पे आओ। अब बच्चों पद्मा जमुना दोनों मिल गई, जैसी ये दोनों मिली बच्चों अब ये एक होकर बहेंगी और अब ये इनकी जो संयुक्त धारा है इसको बोलते हैं बच्चों मेघना। इसको क्या बोलते हैं? मेघना। इसको क्या बोलते हैं? मेघना। अब बच्चों ये मेघना वापस भारत में प्रवेश करेगी बांग्लादेश में, और बच्चों आगे जाकर ये क्या करेगी? बंगाल की खाड़ी में गिर जाएगी और डेल्टा बनाएगी, और इस डेल्टा का नाम है बच्चों सुंदरबन डेल्टा। इस डेल्टा का नाम क्या है? सुंदरबन डेल्टा, जो कि कहां पर पड़ता है? पश्चिम बंगाल में पड़ता है, वेस्ट बंगाल में पड़ता है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। लेकिन एक चीज का ध्यान रखिएगा बच्चों, जैसे ही मेघना नदी भारत में प्रवेश करेगी पश्चिम बंगाल के अंदर, तो बच्चों ये जो नदी है ना, नदी का टुकड़ा है जो मैं ग्रीन मार्कर से मार्क कर रहा हूं, इतना सा टुकड़ा, सिर्फ इतना, इतने टुकड़े को बच्चों कहा जाता है गंगा ब्रह्मपुत्र एक साथ। इसका नाम फिर बदल गया, इसको हम एक साथ कहते हैं गंगा ब्रह्मपुत्र। ध्यान रखिएगा बच्चों, गंगा जैसे बांग्लादेश में गई तो पद्मा, ब्रह्मपुत्र आई तो जमुना, पद्मा जमुना मिलकर मेघना, मेघना को भारत में क्या कहते हैं? गंगा ब्रह्मपुत्र, गंगा ब्रह्मपुत्र आगे डेल्टा बनाते हैं, इसका नाम क्या है बच्चों? सुंदरबन डेल्टा। यही सारे पॉइंट्स मैं लिखने वाला हूं बच्चों लास्ट में, यही सारे पॉइंट्स लिखने वाला हूं। क्या? कि पद्मा और जमुना की संयुक्त धारा को, पद्मा और जमुना की संयुक्त धारा को मेघना कहते हैं, मेघना कहते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, मेघना बांग्लादेश में बहती है, यही पॉइंट निकलेगा ना, मेघना बांग्लादेश में बहती है, बांग्लादेश में बहती है, राइट बच्चों। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, मेघना को भारत में गंगा ब्रह्मपुत्र कहते हैं, मेघना को भारत में गंगा ब्रह्मपुत्र कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, गंगा ब्रह्मपुत्र विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती है, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती है। और सुंदरबन डेल्टा कहां पर है बच्चों? तो ये पड़ता है बच्चों वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में, वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में ये पड़ता है, राइट बच्चों। क्लियर है डायग्राम, राइट। तो ब्रह्मपुत्र नदी रह गई है हमारी, नो डाउट। तो ब्रह्मपुत्र के बारे में तो बेसिकली हम क्या करेंगे, ब्रह्मपुत्र के बारे में हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, क्योंकि यहाँ पे पढ़ेंगे तो ऑलरेडी लेक्चर जो है काफी बड़ा हो चुका है, है ना। तो अभी मैं जल्दी से आपको एक बार डायग्राम बता देता हूँ, डायग्राम क्या क्या था, हमने क्या क्या पढ़ा है यहाँ पे, ठीक है ना। देखो जरा, यहाँ पर थे हम लोग डायग्राम के अंदर, यहाँ से हमने शुरू किया था। मैंने आपको बताया सतोपंथ ग्लेशियर उत्तराखंड से नदी निकलती है, नदी का नाम है विष्णुगंगा। फिर भैया विष्णुगंगा के अंदर धौली गंगा आकर मिलती है, कहां पर मिलती है जी? विष्णु प्रयाग में मिलती है। फिर यहां से आगे जो नदी निकली विष्णु प्रयाग से, नदी का नाम क्या है? अलकनंदा। अलकनंदा में आकर एक नदी मिलती है नंदाकिनी, कहां पर? नंदप्रयाग में। फिर आगे जो नदी आ रही है अलकनंदा, अलकनंदा में आकर एक नदी मिली, इसका नाम क्या है? पिंडर नदी, कहां पर मिली? कर्णप्रयाग में। कर्णप्रयाग से फिर आगे गई अलकनंदा और इसमें आकर एक नदी मिलती है, इसका नाम है मंदाकिनी। तो मंदाकिनी और अलकनंदा कहां पर मिलती है? रुद्रप्रयाग में। और मंदाकिनी कहां से निकलती है? तो चौराबाड़ी ग्लेशियर उत्तराखंड से निकलती है, राइट। रुद्रप्रयाग से आगे नदी आ रही है अलकनंदा, अलकनंदा में आकर मिलती है भागीरथी, भागीरथी कहां से निकलती है? गंगोत्री ग्लेशियर उत्तराखंड से निकलती है। अलकनंदा और भागीरथी कहां पर मिलती है बच्चों? देवप्रयाग में। देवप्रयाग कहां पर पड़ता है? तो उत्तराखंड में। ये सारे के सारे प्रयाग है ना, सारे के सारे प्रयाग उत्तराखंड में ही पड़ते हैं। <coughs> सारे प्रयाग कहां पर है? उत्तराखंड में। अच्छा, भागीरथी पर भारत का सबसे ऊंचा बांध, इसका नाम क्या है? टिहरी बांध, कहां पर पड़ता है? उत्तराखंड में। देवप्रयाग से ही नदी निकलती है गंगा, और देवप्रयाग को गोमुख भी कहते हैं। आगे नदी आगे जो जा रही है बच्चों, आगे आता है हरिद्वार। हरिद्वार से क्या होता है बच्चों? गंगा नदी भारत के मध्यवर्ती मैदानों में प्रवेश कर जाती है, राइट। उसके बाद बच्चों गंगा नदी पहुंची कन्नौज यूपी में, और यहां पर एक नदी आकर मिलती है, इसका नाम है रामगंगा। रामगंगा निकलती है बच्चों नामी ग्लेशियर, ठीक है, that is in Uttarakhand, Nami glacier that is in Uttarakhand, ठीक है। और नामी ग्लेशियर कहां पर पड़ता है बच्चों? उत्तराखंड में पड़ता है, राइट। और गंगा नदी की पहली सहायक नदी कौन सी है? तो बच्चों जवाब क्या होगा जी? रामगंगा है। उसके बाद बच्चों आगे आता है प्रयागराज यूपी, और यहां पर बंदरपूंछ ग्लेशियर उत्तराखंड से नदी निकलती है यमुना। यमुना कहां पर आकर मिलती है गंगा से? प्रयागराज यूपी में मिलती है। क्वेश्चन पूछा जाता है गंगा यमुना कहां पर मिलती है? तो प्रयागराज यूपी में मिलती है, राइट बच्चों। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज हम यमुना के बारे में पढ़ रहे थे, तो यमुना के बारे में मैंने आपको बताया कि यमुना की तीन सहायक नदियां बिड़ू कौन कौन सी हैं? चंबल, बेतवा और केन। चंबल नदी कहां से निकलती है? जनपाओ की पहाड़ियां मध्य प्रदेश से। बेतवा नदी कहां से निकलती है? विंध्याचल मध्य प्रदेश से। केन कहां से निकलती है? कैमूर की पहाड़ियां मध्य प्रदेश से। अच्छा, चंबल नदी यमुना में कहां पर गिरती है? तो यूपी इटावा, राइट। विंध्याचल कहां पर? हमीरपुर यूपी में, और कैमूर सॉरी और सॉरी बेतवा नदी कहां पर? हमीरपुर यूपी में। केन नदी कहां पर? तो बांदा यूपी में, राइट। अच्छा, गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी यमुना, यमुना की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो भैया चंबल है, ठीक है ना। उसके बाद बच्चों, उसके बाद हम आ गए यहाँ पर। अच्छा, चंबल की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो शिप्रा। शिप्रा नदी किनारे क्या पर है? शिप्रा नदी किनारे क्या है? उज्जैन है। और कहां से निकलती है ये? तो काकरीबाड़ी पहाड़ियां मध्य प्रदेश से निकलती है। और चंबल में कहां पर मिलती है? तो मंदसौर यूपी में ये मिलती है, राइट। उसके बाद हम गंगा पे आए तो भैया गंगा नदी प्रयागराज से आगे निकली, कहां पर गई? प्रयागराज से आगे निकली तो ये पहुंच गई भैया गाजीपुर यूपी में। यहाँ पर एक गोमती नदी मिलती है, गोमती कहां से निकलती है? फुलहार झील यूपी से निकलती है। फिर नदी आगे गई छपरा, छपरा बिहार में, यहाँ पर एक नदी निकलती है, नदी मिलती है घाघरा, जिसका दूसरा नाम है सरयू, उत्तराखंड से आती है। सरयू नदी किनारे पर क्या है? अयोध्या शहर स्थित है भैया। फिर नदी कहां पर पहुंची गंगा? पटना में। पटना कहां पर पड़ता है? बिहार में, बिहार की राजधानी है। यहाँ पर एक नदी मिलती है सोन। सोन कहां से निकलती है? अमरकंटक के पठार मध्य प्रदेश से निकलती है। मैंने बताया था अमरकंटक के पठार मध्य प्रदेश से दो प्रकार की नदियां निकलती है, एक तो उत्तर की ओर बहती है, इसका नाम है सोन, और एक पश्चिम की ओर बहती है, इसका नाम क्या है? नर्मदा। वो हम नेक्स्ट लेक्चर्स में देखेंगे ही। अच्छा नेक्स्ट, उसके बाद पटना के बाद आगे आता है सोनपुर बिहार में, यहाँ पर एक नदी मिलती है गंडक, कहां से निकलती है? नेपाल से। फिर आगे गए भैया, आगे आया कुर्सेला। कुर्सेला कहां पर है? बिहार में। नदी कौन सी मिली? कोसी। कोसी कहां से निकलती है? नेपाल से। कोसी के बारे में आपको बताया मैंने, कोसी को कहा जाता है बिहार का शोक। क्या कहा जाता है? बिहार का शोक। और कोसी ही है पूरे विश्व के अंदर जो सबसे ज्यादा मार्ग बदलती है। क्वेश्चन आता है विश्व में सबसे ज्यादा मार्ग बदलने वाली नदी कौन सी है? तो जवाब क्या हो जाएगा जी? कोसी हो जाएगा। नेक्स्ट आता है बच्चों गोदावरी घाट। गोदावरी घाट जैसी नदी पहुंची, नदी मिलती है महानंदा। महानंदा कहां से निकलती है? तो दार्जिलिंग जो है that is in Paschim Bengal. उसके बाद बच्चों गंगा नदी दो हिस्सों में बढ़ जाती है, एक हिस्सा इसका पश्चिम बंगाल में मुड़ जाता है जिसे हम हुगली नदी बोलते हैं, जो कि बंगाल की खाड़ी में गिर जाता है, और एक हिस्सा गंगा का कहां पर चला जाता है? बांग्लादेश के अंदर, जिसको हम क्या बोलते हैं? पद्मा। पद्मा नदी आगे जाकर यमुना में, जमुना में मिलती है। यमुना नहीं जमुना, जमुना वही है जो कि क्या है? ब्रह्मपुत्र का भाग है। ब्रह्मपुत्र जो कि तिब्बत से आ रही है, अरुणाचल प्रदेश में एंटर की, फिर असम, असम से कहां पर चलेगी वो? बांग्लादेश के अंदर। तो ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में जमुना कहते हैं, गंगा को बांग्लादेश में पद्मा कहते हैं। पद्मा जमुना मिली तो उन्होंने क्या बनाया? मेघना। मेघना नदी बनाई। मेघना नदी सिर्फ बांग्लादेश में बहती है। जैसे ही मेघना नदी भारत में एंटर करेगी तो उसे क्या कहेंगे? गंगा ब्रह्मपुत्र। और गंगा ब्रह्मपुत्र ही आगे चलकर क्या बनाती है? एक डेल्टा बनाती है बच्चों। उस डेल्टा का नाम क्या है? सुंदरबन डेल्टा। क्या नाम है बोले तो? सुंदरबन डेल्टा इसका नाम है। ये थी बच्चों पूरी की पूरी, पूरी की पूरी गंगा नदी। बताओ भाई अब इसमें क्या दिक्कत है? थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूं, जितना बड़ा हो सके पीडीएफ में आ जाएगा। बाकी इसलिए मैंने आपको लेक्चर की स्टार्टिंग में कह दिया था कि भैया अपना डायग्राम साथ साथ बनाते रहिएगा, डायग्राम काफी बड़ा बनने वाला है इसका, ठीक है ना। तो इतना क्लियर तो आपको नहीं दिख पाएगा, लेकिन आपको एक यहां से कितना एक आइडिया तो हो ही जाएगा, ठीक है बच्चों। इस चीज का ध्यान रखना भाई, ठीक है। चलिए ये डायग्राम था पूरा का पूरा, I hope कुछ तो क्लियर होगा। यहाँ पर शायद ना हो तो आप वीडियो को रिवाइंड करके देखिएगा, उसके बाद आप थोड़ा सा और अपने नोट्स में से यार बना ही लेंगे, ठीक है बच्चों। चलिए तो यहाँ पर आकर बच्चों हमने गंगा नदी के बारे में पढ़ लिया, ठीक है। गंगा के बारे में और, और गंगा की सहायक नदियां और भी हैं, ठीक है, उन सबके बारे में भी जानेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, हम बाकी नदियों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप वीडियो को रिवाइंड करके दे सकते हैं, फिर भी कोई डाउट हो तो आप डाउट सेक्शन में कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।